अब हम आपको ऐसी तस्वीरों से रूबरू करवाने जा रहे हैं जिनको देखकर शायद आप डर जाएं, क्योंकि कोरोना भी खत्म नहीं हुआ, दूसरी लहर का कहर कुछ कम जरूर हुआ है, मगर इस तस्वीर को देखकर आपको यकीन होने लगेगा कि हो ना हो तीसरी लहर कभी भी दस्तक दे सकती है, क्योंकि कोरोना गाइडलाइंस में ढील मिलते ही बड़ी संख्या में लोग छुट्टियां मनाने पहाड़ों पर निकल गए। लगातार उमड़ रही भीड़ और भीड़ की लापरवाही ने तीसरी लहर को एक तरह से न्योता देना शुरू कर दिया है।
तीसरी लहर को खुला न्योता, दिखने लगी लापरवाही की इंतहा, सैलानियों की भीड़ ने बढ़ाई आफत। क्या इन तस्वीरों को देखकर डर नहीं लग रहा? क्या ये तस्वीरें किसी बड़ी आफत को दावत देती नहीं दिखाई दे रही? इन तस्वीरों को जरा अपने जहन में रखिए और अब जरा आंख बंद करके बस 2 महीने पुराने उस मंजर को याद कीजिए जब सारा मुल्क सांस के एक एक कतरे के लिए तड़प रहा था। अस्पतालों में एक एक बेड की खातिर कोई कुछ भी करने को तैयार था, यहां तक कि अपना घर मकान तक गिरवी रखने को राजी हो रहा था। इस मुल्क में शायद ही कोई होगा जिसकी आंखों को इन मंजरों ने आंसुओं से ना भर दिया हो। लेकिन 2 महीने के बाद ही Uttarakhand और Himachal के पहाड़ों से जो तस्वीरें सामने आई हैं वो शायद उससे भी भयानक डर का वास्ता दे रही हैं। क्या ये तस्वीर हमें सिर पकड़कर सोचने को मजबूर नहीं कर रही हैं कि असल में ये लोग कितनी बड़ी मुसीबत को दावत देने वाले हैं? कोरोना की दूसरी लहर अभी पूरी तरह खत्म नहीं हुई है, तीसरी लहर आने का अंदेशा बना हुआ है। इन सब के बीच कोरोना का खतरा भूल चुके लोग कोरोना के नियमों को ताक पर रखकर मौज मस्ती के समंदर में गोते लगाने लगे हैं। आलम यह है कि Uttarakhand के पर्यटन स्थल यानी सैलानियों की सैरगाह की तरफ जाने वाले रास्तों पर लंबे लंबे जाम नजर आने लगे हैं। वीकेंड पर लगातार मसूरी में बढ़ रही भीड़ पर काबू पाने के लिए जिला प्रशासन ने बिना कोविड नेगेटिव रिपोर्ट, बिना स्मार्ट सिटी पोर्टल में रजिस्ट्रेशन के साथ मसूरी में होटल बुकिंग ना होने पर सैलानियों को वापस भेजा जा रहा है। पुलिस ने कुठाल गेट में बैरिकेडिंग लगाकर टूरिस्टों की चेकिंग करना शुरू कर दिया है।
बीते दिनों मसूरी में जिस तरीके के एक कुछ तस्वीरें आई थी और वहां भयावह भीड़ देखने को मिल रही थी, उसी हिसाब से अब देहरादून पुलिस और प्रशासन ने एक निर्णय लिया है और मसूरी जाने वाले उन सभी लोगों को लगभग रोक रही है और वही लोग मसूरी में जाएंगे अब जिनके पास मसूरी का जो होटल है, होटल की बुकिंग होगी या रजिस्ट्रेशन किया गया हो, वही उन्हीं लोगों को ये मसूरी जाने की अनुमति दी जा रही है।
वीकेंड पर himachal pradesh के धर्मशाला में सैलानियों की भरमार लग गई है। अपर धर्मशाला की ग्लोबल सिटी धर्मशाला में भी सैर सपाटा करने वालों की भीड़ नजर आई।
क्राउड को आप इस वक्त देख सकते हैं कि कितनी ज़्यादा क्राउड जो है, कितने ज़्यादा टूरिस्ट जो है वो यहाँ पर देखे जा रहे हैं, इसलिए क्योंकि वीकेंड है और मैदानी इलाकों में जिस तरह से जो झुलसने वाली जो गर्मी पड़ रही है, उस तपिश को कहीं ना कहीं मिटाने के लिए लोग पहाड़ों का रुख कर रहे हैं और यहाँ पहुँच रहे हैं और यहाँ पर कुछ हद तक जो है वो राहत की सांस लेने के लिए आए हैं। लेकिन ऐसा ना हो कि कोविड काल में अगर हम एहतियात ना बरतें और हम लोग कहीं परेशानी के सबब में ना उलझ जाएँ।
टिहरी जिले में सैलानियों की बढ़ती भीड़ को देखते हुए पुलिस ने जिले की एंट्री पॉइंट पर चेकिंग तेज कर दी है। अब बिना कोविड नेगेटिव रिपोर्ट के जिले में एंट्री नहीं दी जा रही है। कैम्पटी, धनौल्टी, कर्णताल, नई टिहरी और टिहरी झील बोटिंग पॉइंट में भारी संख्या में सैलानी पहुंच रहे हैं। पुलिस ने चेकिंग के लिए जिले में 13 चेक पोस्ट बनाए।
जिला टिहरी की अगर हम बात करें तो कुल 13 चेक पोस्ट लगातार हमारे ज़िले में काम कर रहे हैं, जिसमें नेगेटिव RT-PCR report के बाद ही एंट्री हमारे ज़िले के अंदर।
ये सही है कि कोरोना की वजह से लोगों का कारोबार चौपट हो गया, लेकिन ये भी उतना ही सही है कि जरा सी लापरवाही लोगों को बहुत बुरी तरह चौपट कर सकती है।
हमारे कुटुंब में कम से कम 10 लोग हैं, उसका पेट भरना बहुत मुश्किल हो रहा है अभी। तो ये सरकार ने खोलना चाहिए अभी। ये टाइगर पॉइंट, लायंस पॉइंट, इसके वजह से हमारा रोज़गार है, बाकी इधर कुछ नहीं, खेती बाड़ी नहीं, कुछ नहीं।
पर्यटन स्थलों की तस्वीरें देखकर ऐसा लग रहा है जैसे कोरोना महामारी कभी थी ही नहीं। ऐसे में यही कहा जा सकता है कि ये लापरवाही बहुत महंगी पड़ेगी।